हाँ जी किसान भाइयों, नमस्कार। मैं सुखदेव सिंह, डिस्ट्रिक्ट हरियाणा, तहसील शाहबाद मारकंडा से बोल रहा हूँ। मेरा mobile number nine eight nine six seven eight seven four one four है किसान भाइयों। किसान भाइयों, ये मैंने वेस्ट डिकम्पोजर से अपना आलू तैयार किया है एक एकड़ में। इसका मैंने पहले भी वीडियो डाला था, आज से बीस दिन पहले, और ये आज बीस दिन के बाद का वीडियो किसान भाइयों। ये देखिए किसान भाइयों, मेरा पौधे की हाइट मैं आपको नीचे से लेके ऊपर तक की हाइट दिखा रहा हूँ इसकी पूरी पौधे की। पौधे का तना भी देखिए किसान भाइयों आप कितना मोटा है। इसमें कोई वायरस, ब्लाइट की भी प्रॉब्लम नहीं मेरे को लग रही किसान भाइयों। इसमें मैंने चार बार पानी लगाया किसान भाइयों, और चार बार ही मैंने वेस्ट डिकम्पोजर दो सौ दो सौ लीटर करके दिया है किसान भाइयों। ये किसान भाइयों, वैसे तो हमने आलू सात एकड़ में लगा रखा है। ये ट्रायल के बेस पे हमने वेस्ट डिकम्पोजर का ट्रायल करने के लिए एक एकड़ में लगाया था कि देखेंगे कि वेस्ट डिकम्पोजर से भी आलू तैयार होता है या वैसे ही लोग बोले जा रहे हैं इसके बारे में। मेरे दिल में डाउट भी था इसका, वो भी मैंने पूरा करना था अपने दिल का डाउट। ये पौधा देखिए किसान भाइयों आप, एक किसान भाइयों आज आलू पचास दिन का हो चुका है। मैं आपको एक पौधा भी इसका पाड़ के दिखाता हूँ किसान भाइयों। हम उसके आलू भी गिनेंगे, उसके नीचे कितने आलू बने हुए हैं। ये किसान भाइयों मेरा एक आलू का पौधा है, इसकी जड़ देखिए किसान भाइयों आप, और ये पौधा है किसान भाइयों। अब मैं इसकी मिट्टी पाड़ के आपको इसके आलू भी गिनवा देता हूँ कि आप लोग भी नेक्स्ट टाइम वेस्ट डिकम्पोजर से आलू तैयार करें। अपना जो फर्टिलाइज़र केमिकल पे खर्च हो रहा है किसान भाइयों, वो भी आप बचा सकें। तीन तीन छः, तीन नौ, दस। ये किसान भाइयों मैंने एक पौधा पाड़ा है आलू का, इसके नीचे दस आलू हैं। एक किसान भाइयों साइड में गिर गया था, जो ग्यारह मेरे को आलू के इसके नीचे दाने मिले हैं किसान भाइयों। और मैंने किसान भाइयों केमिकल वाला भी लगा रखा है आलू, वो आलू भी मैंने इसके साथ ही लगाया था जिसका मैंने ब्रीड तैयार करना है। ये वैरायटी किसान भाइयों मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो मैंने बाहर से मंगा के यहाँ पे लगाई है, लीमा वैरायटी है। इसका टाइम पीरियड पचास दिन साठ दिन का मैक्सिमम तैयार होने का है। जो किसान भाइयों हम आलू लगाते हैं वो तीन तीन महीने की हमारी वैरायटी होती हैं।
जो बहुत ही लंबी वैरायटी होती है और मैं इसका आपको एक पौधा और दिखाऊँगा पाड़ के, किसान भाइयों। उसके भी हम आलू गिनेंगे, उसके भी जड़ देखेंगे। ये है किसान भाइयों मेरा दूसरा पौधा। ये मैं पौधे की आपको ऊपर तक की हाइट दिखा रहा हूँ इसकी पूरी। उसके भी आलू गिनेंगे। तीन तीन छः, तीन नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तेरह दाने। देखो, देखिए किसान भाइयों, ये मेरा 800 लीटर वेस्ट डिकम्पोजर का ही कमाल है, जिसकी मिट्टी बिल्कुल फोकी हो चुकी है। तेरह चौदह दाने किसान भाइयों एक पौधे के नीचे मिले और दस ग्यारह एक के नीचे मिले। ये किसान भाइयों मेरा आलू है, जो मैंने वेस्ट डिकम्पोजर से तैयार किया है। 800 लीटर नीचे दिया है और दो मैंने स्प्रे लगाया इसमें किसान भाइयों, कोई केमिकल भी नहीं डाला मैंने इसमें। ये लीमा वैरायटी है जो मैंने बाहर से मंगा के लगाई थी किसान भाइयों। हम पिछले सात आठ साल से किसान भाइयों आलू का ब्रेड तैयार करते हैं। केमिकल डाल, केमिकल के भी मैंने लगा रखा है छः एकड़, उसमें मैंने आज भी तक खर्चा नोट नहीं किया, पर मेरे को आइडिया है बीस हज़ार रुपये पर एकड़ आ चुका होगा खर्चा आज की डेट में अभी तक। इसमें सिर्फ मैंने आज सुबह ही मैंने इसका जोड़ा था, मेरा सिर्फ पाँच सौ साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास खर्चा आया है और उससे ये आलू बहुत ही बेस्ट चल रहा है। एक किसान भाई एक चीज़ बताना चाहता हूँ मैं आपको, मैंने ट्रायल के बेस पे भी इसको लगाया कि हम वेस्ट डिकम्पोजर से भी क्या आलू तैयार कर सकते हैं। अगर किसान भाइयों हमारा आलू वेस्ट डिकम्पोजर से तैयार होगा तो हमारा तो कुछ खर्चा ही नहीं आएगा, हमारे को तो प्रॉफिट ही बहुत ज़्यादा मिल जाएगा किसान भाइयों। वैसे तो किसान भाइयों केमिकल जो डालते हो बीस हज़ार तो खर्चा आना ही है वेस्ट डिकम्पोजर से, सिर्फ आपको वही चार पाँच सौ रुपये में तैयार हो जाए। गुड़ लाना जी अपने और डाल देना है, पानी तो आपके टेबल का घर का होगा ही। किसान भाइयों ये मेरा आलू है लीमा वैरायटी जो मैंने बाहर से मंगा के लगाई है किसान भाइयों, और ये सिर्फ वेस्ट डिकम्पोजर का ही कमाल है। मैं धन्यवाद दे, देना चाहता हूँ कृष्ण चंद्रा जी का, जिन्होंने मेरे को पिछले साल पूसा में स्टॉल लगा हुआ था, उन्होंने मेरे को इसके बारे में बताया, तो मैं उनसे लेके भी एक बोतल आया था। ये किसान भाइयों मेरा आलू का पौधा है, तना देखिए किसान भाइयों से कितना मोटा है। किसान भाइयों अगर मेरे इलाके किसी भी किसान भाई को वेस्ट डिकम्पोजर चाहिए या आलू का ब्रेड चाहिए, वो भी मेरे से कांटेक्ट कर सकता है किसान भाई। ये साठ दिन की वैरायटी है, ये बहुत ही कम दिन की वैरायटी है किसान भाइयों। मैं किशन चंद्र जी का बार बार धन्यवाद देना चाहता हूँ कि हम किस तरह उनका धन्यवाद करें किसान भाइयों। ये देखिए किसान भाइयों, पौधा आलू का तना देखिए, मेरे दिल का डाउट था जो निकल गया और मेरे आस पड़ोस के लोग भी कह रहे हैं मेरे को, आपने तो कौन सी दवाई डाली वो हमारे को भी ला के दो। आप पहले तो उनका दिल नहीं माना, जब मैंने पहले कहा था उनको डालो आप भी, तब तो उन्होंने नहीं प्रयोग किया, मेरे को बोल रहे हैं किसान भाइयों। अभी मैं इसकी जब हार्वेस्टिंग करूँगा तब भी मैं इसको वीडियो डालूँगा कि मेरे को इसकी क्या यील्ड मिली है किसान भाइयों, तब भी आपको बताऊंगा क्या यील्ड मिली है। सही है, मेरा एक एकड़ है किसान भाई, देखिए आप पूरा दिखा रहा हूँ वीडियो में आपको, तब भी आप देख, मैं आपको बताऊंगा। और किसान भाइयों, जिनको वेस्ट डिकम्पोजर जिनके पास है वो भी अपनी फसलों में इसका आंख बंद करके प्रयोग कीजिए। और किस, किसी को चाहिए भी तो मेरे इलाके के वो मेरे से कांटेक्ट भी कर सकता है। ये किसान भाई मेरा आलू का पौधा भी है, दिखा रहा हूँ आपको बार बार मैं। ये किसान भाइयों, मैंने अभी पाँच तारीख को दो महीने का आलू होएगा किसान भाइयों। अगर किसी को ब्रेड चाहिए इसका वो भी मिल जाएगा, क्योंकि हमारा ब्रेड का काम भी है और वेस्ट डिकम्पोजर चाहिए वो भी मिल जाएगा किसान भाइयों। जय हिंद, नमस्कार।